हेलो गाइज, मैं हूं राजू और आप देख रहे हैं education 33। दोस्तों आज की इस वीडियो में जानेंगे कि दीप्त वस्तुएं क्या है और अदीप्त वस्तुएं क्या है। अगर आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हो तो वीडियो को लास्ट तक देखना। देखिए फ्रेंड, दीप्त वस्तुएं और अदीप्त वस्तुएं क्या है। आपके सामने बहुत ऐसे वस्तुएं हैं, कुर्सी है, टेबल है, टॉर्च है, खटिया है, कुछ है। आपके सामने जितने भी वस्तुएं हैं, कैसे पता चलेगा कि वो वस्तुएं दीप्त है या फिर वो वस्तुएं अदीप्त है। देखिए फ्रेंड, दीप्त वस्तुएं क्या होती है। दीप्त वस्तु वो होती है जिससे कि प्रकाश निकलता है, यानी वो खुद प्रकाश देता है दूसरे को, उसे बोला जाता है दीप्त वस्तु। और जो प्रकाश खुद दूसरे को नहीं देता है उसे बोला जाता है अदीप्त वस्तु। जैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि ऊपर में जो सूर्य है वो कौन सी वस्तु है, दीप्त है या अदीप्त है, तो आप बोलेंगे कि दीप्त है। क्यों दीप्त है? क्योंकि वो दूसरे को लाइट दे रहा है, यानी पूरे दुनिया में वो लाइट दे रहा है, तो वो दीप्त वस्तु है। मोमबत्ती दीप्त वस्तु है तो हाँ बिल्कुल है, क्योंकि ये भी लाइट देता है। क्या ये टॉर्च दीप्त वस्तु है? हाँ बिल्कुल है, ये भी लाइट देता है। यानी कि जिस वस्तु से लाइट निकलता है उसे दीप्त वस्तु कहते हैं, और जिस वस्तु से लाइट नहीं निकलता है उसे अदीप्त वस्तु कहते हैं। बात सिंपल है। तो फ्रेंड, ये जो क्लास टेंथ का Physics से लिया गया ये जो टॉपिक है, ये optics का टॉपिक है, यानी रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट जिसमें आता है, ये optics का चैप्टर है और इसी से लिया गया है कि दीप्त वस्तुएं क्या है और अदीप्त वस्तुएं क्या है। अगर एग्जाम में आपको समानता देखने को मिल जाए, आप एग्जाम में तुरंत आंसर दे देंगे कि दीप्त वस्तुएं वो है जिससे लाइट निकलता है वो दीप्त वस्तु है, जिससे लाइट नहीं निकलता है वो अदीप्त वस्तु है। बात सिंपल है, कहानी खत्म। यही है दीप्त वस्तु और अदीप्त वस्तु। आपको बात समझ में आ गया होगा। जैसे कि अदीप्त वस्तु क्या क्या है, जैसे आपका मिट्टी है, कुच्छू है, वो सब चीजें, लकड़ी है, टेबल है, कुर्सी है, ये सब अदीप्त वस्तु है जिससे कि लाइट निकलता है वो दीप्त वस्तु है। ठीक, Luminous और non Luminous यही है दोस्तों दीप्त और अदीप्त। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE करें। Thank you my dear friend.